नमस्कार सातियों, योटूब मैं चानल में आप सबी का दिल से स्वागत है दोस्तों कोन बनेगा क्रोटपती 2024 के ग्राउंड ओडिशन शुरू है और आगे भी शुरू होने वाले है 24, 25, 26 में को ग्राउंड ओडिशन हो चुके और 8 और 9 जून को के बिशी ग्राउंड ओडिशन होने वाले इन में से 25 में को मेरा खुद का ग्राउंड ओडिशन पवार पब्लिस स्कूल कांधिवली मुंबई में हो चुका है जिके टेस्ट और पी आए हो चुका है और उमिद करता हूँ टाप टेन में यानि फस्टेस फिंगर फस्ट में कॉल आ जाए और ये भी उमिद करता हूँ जिनका ग्राउंड ओडिशन अभी तक हुआ नहीं उन सभी दोस्तों का सिलेक्शन वो भी पी आए तक पहुचे और हटशिर तक जरूर जाए लेकिन अभी तक 24-26 में से लेके 8-9 जुन तक कौन से सवाल पुचे गए और पुचे जाने वाले है चलिए हम देखते हैं और आपके सामने पेश करते हैं तो सबसे पहिने चैनल को सब्सक्राब लाइक और बेल आइकोन पर प्रेस करना ना भुलेगा दोस्तों यह है कंट्री की अलग-अलग फ्लैक पर हम खास एक सवाल आता है इमेज दिखाते हैं और पुच्छते हैं कि यह फ्लैक कौन से देश का है तो आपको सबी को अच्छी तरह से पढ़ाय करके जाना है और दूसरा सवाल पुच्छते हैं दो-दो-ती-तिन इमेज पुच्छते हैं और यह है अपमारा इंडिया कंट्री और उसके स्टेट और स्टेट की कैपिटल्स क्या है यह भी सवाल पूचे गए है और यह तिसरी इमेज अनिमल एंड बर्ड्स पर पूची जाती है और यह आपको गवर से देख कर जाना है यही कोई अनिमल या बर्ड्स पूचे नहीं जाते कोई और भी पूचे जाते और तिसरी इमेज है एक्ट्रेस Hollywood, Bollywood जो भी एक्ट्रेस होंगे उसकी इमेज दिखाई जाते है और पूछे जाते है किस एक्ट्रस का इमेज है या इन से सम्मधित कोई और जानकरी पूछी जाते है और एक्ट्रेस भी पूछे जाते है और 24-25 में Ground Audition में ये सवाल पूछे गए थे तो आपको सभी को तैयारी करके जाना बहुत ही जरूरी है और सबसे बड़ा महत्वपूर्ण आई-पि-ल क्रिकेट से सम्मधित एक सवाल हमखास होता है तो दोस्तों आई-पि-ल का इमेज हो Hollywood, Bollywood, एक्ट्रेस, एक्ट्रेस का इमेज हो या Political का इमेज हो यह सभी को आपको गवर से देख कर जाना है पहिचानना है और सबसे बड़ी बाद Science, Geography, Political Science, History और Current Affairs से सम्मधित सवाल जवाब होते है सिर्फ Current Affairs के दो सवाल होते है उससे ज़्यादा नहीं होते इसलिए आपको सभी सवालों के जवाब की तैयारी करके जाना है तो जिनका Ground Audition 8 और 9 जुन को है उन सभी को मेरी तरफ से दिल से शुब कामना है फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद